हेलो फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ fried rice. ये fried rice हर घर में अलग अलग स्टाइल से बनाए जाते हैं। बनाने के लिए तो सभी बनाते हैं, लेकिन हर किसी का बनाने का स्टाइल बिल्कुल अलग होता है। तो जो आज मेरा तरीका है बनाने के लिए, बिल्कुल मार्केट जैसा है ये तरीका, जैसे रेस्टोरेंटों में मिलते हैं ना, बिल्कुल ऐसा ही लगेगा ये हमारे राइस, fried rice. तो चलिए देखते हैं मैंने कैसे बनाई है fried rice. तो सबसे पहले लेंगे हम एक कढ़ाई और इसमें ले लिया है मैंने ऑयल। आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हो, ऑयल की जगह घी भी ले सकते हो आप। तो देखिए अब हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें डाल देंगे जीरा और हींग। थोड़ा सा जीरा लिया था और थोड़ी सी हींग ली है। और अब ये हींग जीरा चटक गया। अब इसमें डाल देते हैं लहसुन और अदरक जो बारीक हमने चॉप कर ली थी, और उसी के साथ मिक्स कर देते हैं प्याज। प्याज भी हमने ज़्यादा बारीक नहीं काटी है, बस स्लाइसेस काटे हैं इसके। और देखो इनको इनको ज़्यादा गोल्डन नहीं करेंगे, हल्का हल्का गोल्डन करेंगे इनको प्याज को। अब डाल देते हैं हम शिमला मिर्च और गाजर, दोनों एक साथ ही डाल दिया है। अगर आप लहसुन का यूज़ करना नहीं चाहते तो उसको स्किप भी कर सकते हो। और इधर जो मैंने vegetable डाली है, इनकी जगह आप कोई दूसरी vegetable भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि गोभी होगी, बीन्स हो गई, पत्ता गोभी हो गई, किसी का भी यूज़ कर सकते हो। अब मैंने डाली है ये हाफ बॉईल करी हुई मटर। और इन जो vegetable मैंने डाली है इनको हम ज़्यादा नहीं गलाएंगे, ज़्यादा हम मतलब भुनेंगे नहीं इनको, इनमें हल्का क्रंचपना छोड़ देंगे। और अब डाल देते हैं इसमें मसाले। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधी चम्मच ही नमक डाला है, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। और आधी चम्मच ही मिर्च डाली है मैंने, और थोड़ा सा गरम मसाला डाला है। और इसमें डाल देती हूँ मैगी मसाला। मैगी मसाला बच्चों को ज़्यादा टेस्ट टेस्टी लगता है, तो इसलिए मैंने मैगी मसाला डाल दिया है। अब इनको कर देते हैं मिक्स। तो देखो हल्का सा ही चलाएंगे। और अब डाल देते हैं इसमें पनीर। पनीर मैंने लास्ट में ही डाली है, क्योंकि पनीर जो पहले डाल देते हैं तो वो जब हम vegetable को चलाते हैं तो पनीर भी टूट जाती है हमारी। तो देखो पनीर हल्के से ही मिक्स करी थी। और अब डाल देते हैं इसमें राइस। मैंने सवेरे वाइट वाले राइस बनाए थे ना, वही बच गए थे, तो अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखो इनको बनाने में सिर्फ पाँच से सात मिनट का टाइम लगता है। और ये fried rice तो घर में अगर कोई बच्चे हैं ना वो भी बना लेंगे। तो ये राइस वैसे भी मेरी बेटी बना रही है, ये fried rice मेरी बेटी ने ही बनाए। और देखो हो गए ना झटपट बनकर तैयार। तो देखो कितनी जल्दी बनकर तैयार हुए हैं हमारे fried rice. और अब इनको कर लेते हैं हम सर्व। इस टाइम आप इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हो, या तो फिर हरा धनिया हो वो भी डाल सकते हो। कसूरी मेथी और हरे धनिए से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो देखो हमारे कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं हमारे fried rice. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें।
और अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।